हाई फ्रेंड्स दिस इस विकास वेलकम टो इंजिनेर्स लार्निंग सेंटर यूटूब चानेल आज हम बात करेंगे केसे फुएल रिडूस कर सकते हो गाड़ी में और हाव टो इंक्रिस फुएल एपिसेंची फुर्दाट नाव ये रियोजिंग न्यू टेक्निक दाट हाईब्रीड सिस्टम प्रम सुजुकी चालिया देखते हैं उसका पार्टवाइज फंक्शन पहले आईएसजी दाईएसजी टेक्स दाप्लेस अफे कॉन्वेंशनल अल्टरेटर नाण दाईएसजी इस जेनेरेटर विटे मोटर फंक्शन ये बहुत आच्छी तरीका से ब इंजिन को सपोट करना है तो लिथियो मायन बेटरी से अब देखेंगे डिटेल में रिस्टार्ट फंक्शन का टाइम जब आप क्लास दवाते हो तो बेटरी एनरजी प्रोबाइड करेगी और वो स्टार्टर जेनेरेटर के के एक बेल्ट गुमाएगी जोकी इंजिन से कन लिथियो मायन बेटरी इंजिन को सपोट करेगी तो मायलेज आपने आप बढ़ेगा अब हम देखेंगे कि दो इंजिन आटो स्टॉप में एसे बीएस कैसे काम करता है तो पहले होगी इंजिन आटो स्टॉप उसके बाद होगी रिस्टार्ट तो जब आप क्लास तो आपने आप यहांपे बेटरी से अनर्जि लेके ISG एक बेल्ट घुमाएगा जो बेल्ट इंजिन से कनेक्टेड है तो यहांपे बेल्ट इंजिन को चालू करने में मदद करेगा आकसेलिटर दबाने का बात लिथियो मायन बेटरी से चो अनर्जि ले जाएगी ओ आएस और दोनों बैटरी अपने आप चार्ज होगी तो यहां पे ISG काम करेगा चार्जर तोरपे और दोनों बैटरिये को अपस और एक बार त्यार करेगा फूल एबसेंस के लिए जब भी गाड़ी का आक्सिलीटर छोड़ा जाता है या फिर ब्रेक्स अप्लाई किया जाता है तो इंजिन से जेनेटर उने पूरा एनरजी ISG खुद सोक लेता है तो यह यूज करेगा बैटरी को बहुत अच्छा से और फास चार्ज करने के लिए अब आये देखेंगे कि अट्टो स्टॉप फांक्शन केसे काम करेगा जब आप गाड़ी न्यूट्रल गेर में लेके छोड़ देंगे और गाड़ी का स्पीड 15 किलोमीटर पर आवर और उससे कम होगा तो आपने आप इंजिन स्टॉप हो जाएगा इससे आपका फुएल बचने बाला है और गाड़ी स्टॉप होते समय आपको बहुत यूजी होगा दिस इस आल एबाउट एसस बीएस सिस्टम जदे आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो क्रिपया मेरा चैनेल को सस्क्राइब करो तकि फ्यूचर में इससे आटोमेशन वीडियो अपलेड कर सकत रहा हूं अगर कुछ कोश्चिन होगा तो कमेट बाक्स में जरूर लिखिए बूलना मत थैंक्यों बाए फिर मिलेंगे